अगर इस एक बात को हर गगती समझ ले, तो हम अपने मन की खिशमताओं का बहतरीन इस्तेमाल करने लगेंगे। किसी एक परसनालिटी को अपनाएं बिना दुनिया के काम नहीं हो सकते, पर एक ही परसनालिटी में अटकना ज़रूरी नहीं है। जागरूख होकर एक परसनालिटी अपनाने से काम भी हो पाएंगे और आप वो परसनालिटी भी नहीं है। बदलते माहोल के हिसाब से, खुद को कैसे बदला जाए। क्या कोई संतुलन बन सकता है। देखिए व्यक्तिकत परसनालिटी इस शब्द को अगर देखें तो ये शब्द बना है मूल रूप से परसना से। परसना यानी आपका मास्क, कोई एक काम करने के लिए आपको एक मास्क पहनना पड़ता है। अब ये आप एक खिलाडी हैं। जब आप खेल के मैदान में होती हैं, तब आप एक तरह का मास्क पहनती हैं, जो कि जरूरी है। वो मास्क आक्रमक होना चाहिए, अगर जरूरी हो तो विरोधी में डर जगाने वाला, जैसी जरूरत हो। जो भी हो, आपको उस तरह का मास्क पहनना चाहिए। आप ऐसा मास्क घर पर नहीं पहनते। आप ऐसा मास्क अपने दोस्तों के बीच में नहीं पहनते। क्योंकि मास्क वही होता है जिसे अपनी मर्जी से पहना और उतारा जा सके आज कल इस वाइरस के समय में हर कोई मास्क पहने है वो अलग दरा का मास्क है पर परस्नालिटी का यही मतलब है अलग अलग तरा के कामों को करने के लिए हम खुद को खास सांचों में ढालते हैं पर समय बीतने के साथ-साथ लोग 30-35 के होते होते एक ही मुखोटे में अटक जाते हैं वे इसे उतारी नहीं पाते हैं हर जगा वे एक ही जैसे रहते हैं अब ये परेशानी बन जाएगा अगर आप किसी बच्चे और एक बड़े व्यक्ति को देखें जब वे पांच ये शे साल के थे तब उनके चेहरे कुछ ऐसे थे एक बड़ी स्माइल उनकी मुस्कान ही नहीं रुकती थी पर धीरे धीरे उनका चेहरा गंभीर बन गया क्योंकि वे अपने ही मास्क में अटक गये हैं उन्होंने एक मास्क पहना और वे उसे उतार ही नहीं पाते वो हमेशा चिप कर रहता हैं तो अपनी परस्नालिटी को ठोस बनाना ज़रूरी नहीं है ये बहुत ज़रूरी है कि अपनी परस्नालिटी को लचीला बनाया जाए अलग-अलग तरह के कामों को करने के लिए अलग-अलग तरह के मास्क पहनने ज़रूरी हैं बिना मास्क के बिना परस्नालिटी के आप दुनिया में काम नहीं कर सकते ये पक्की बात है पर एक ही मास्क में अटकना ज़रूरी नहीं है आप एक बिलकुल अलग व्यक्ति बन सकते हैं जैसी परिस्थिती की मांग है तब जाकर आप खुद को पूरी तरह से प्रकट कर पाएंगे वरना आप उतके ही बनाये हुई धांचे में अटक जाएंगे ये आपकी ही बनाई जेल है जिसमें आप फस गये हैं अगर कोई आपको बंदी बनाता है तो ये दुरभागय पूर्ण है पर बात समझी जा सकती है पर खुद को बंदी बनाने से बड़ी मुर्खता नहीं हो सकती है पर अधिकतर समय 90 प्रतिशत लोगों के साथ यही हो रहा है पर सर मैं मास्क के बारे में सिर्फ ये पूछूँगी कि मुझे लगता है कि बात सिर्फ हमारी नहीं है मैं ये समझ गई कि अगर हमें खुश रहना हो तो हम मुकोटा हटा कर खुश रह सकते हैं पर बात दूसरे व्यक्ति की भी है जिससे आप बात करते हैं या प्रतिक्रिया देते हैं तो मुझे पक्का भरोसा है कि तब मुकोटा फिर चड़ जाता है तो तब हमें क्या करना चाहिए यानि हम जिससे बात कर रही हैं वो हमें पसंद ना हो फिर भी अच्छा व्यवार करना पड़ता है उनकी बाते सुनकर भी अच्छा बरताफ करना पड़ता है ऐसे में हम क्या प्रतिक्रिया दे देखिए क्योंकि ये हमेशा होता है पक्के तोर पर सभी के साथ पहले मुझे बता ही वो इंसान कौन है ये ये पूरे देश में एक निउस बन जाएगी मेरा मतलब था कई लोगों के साथ जैसे हम किसी मित्र की बातों से या उनके काम से नराज भी हो सकते हैं जैसे आपका प्रियमित्र कुछ कह रहा है और शायद हमें वो पसंद ना आए पर हम नजर अंदास कर देते हैं आप उससे साफ साफ ये नहीं कह सकते कि मुझे पसंद नहीं है ऐसा मत करो उन्हें बुरा लगेगा मैं ये कह रही हूँ क्योंकि सर मैंने कभी-कभी देखा है कि जब हम अपने दोस्तों से बात करते हैं तब हमें लग सकता है कि वो गलत है पर हम उन्हें बताने में हिचके चाते हैं मैं और कई लोग उनसे मुझे पर नहीं कह पाते देखें, सिंदू बात ये है कि ये बात लोगों के सही या गलत होने की नहीं है बस इतना है कि हर इंसान अपनी समझ और बुद्धी की अनुसार जीवन को समझ कर काम कर रहा है और जी रहा है हर कोई जीवन को एक ही हद तक समझ कर जीवन का बोध नहीं पह सकता. अगर आप देख पाएं तो देखेंगे कि लोग अपनी सीमाओं की वज़े से वैसे हैं, जैसे वे हैं. तो आप उनके सही, घलत, अच्छे, बुरे वगेरा के बारे में फैसला सुनाने के बज़ाए उनकी सीमाओं को तोड़ने का प्रयास करेंगे. अलग-अलग तरह के लोग हैं. जरूरी नहीं कि हर इंसान का हर काम आपको या मुझे पसंद आए. ऐसा नहीं होता. लेकिन पसंद आना जरूरी भी नहीं है. किसी काम को करने के लिए मास्क पहन कर भी. मास्क पहन कर भी आप आप ही रहते हैं. पर अभी समस्या ये है कि मास्क आपके चहरे से ऐसे चिपक जाता है कि आप अपने और मुखोटे के बीच में फर्क नहीं कर पाते. तो मास्क या परसोना से मेरा मतलब है कि आप उसे सजग होकर पहने. जब आप उसे सजक्ता पूरोग पहनते हैं, तब आप अपने काम तो कर पाते हैं, पर आप वो बन नहीं जाते देखे, वो बन न जाना, यानि आप एक लंभी लड़की है मैंने देखा है कि किसी भी पोडियम पर आप सभी से उंची होती है तो आप इसी तरह नहीं जनमी थी, आप इतनी सी पैदा होई थी और अब इतनी हो गई है तो ये एक धेर है, शरीर बस एक धेर है इसी तरह जिसे आप अपना मन, अपने विचार या अपनी भावनाईं कहते हैं, वो बस एक धेर है हम जो जमा करते हैं, हमारा होता है, पर हम नहीं हो सकता है, यह हम नहीं हैं, अब यह कपड़े, यह मेरे हो सकते हैं, पर यह मैं नहीं हूँ, इसी तरह यह शरीर, इसी तरह यह मन के धाचे, अगर हम इसके प्रती जागरूख हो जाएं, कि मैं क्या हूँ और मैं क्या नहीं हू अगर ये एक चीज हर इनसान समझ ले, अगर वे इसके प्रती सजग हो जाएं, तो ये सारी चीजें कोई मुद्दा नहीं है, हमें शरीर और हमारे इस मन की बहतरीन क्षमताओं का इस्तिमाल करेंगे, और बस, खास कर एक खिलाडी के रूप में, आपके लिए आपके शरीर औ और मन का बहतरीन इस्तिमाल ही, वाकई सबसे जादा माहिने रखता है, तो अभी आपने एक खिलाडी होने के नाते गौर किया होगा, जैसे सभी अपनी रोजमर्रा की जिंदगी में करते हैं, क्योंकि आप एक खिलाडी हैं और मैं आपकी बात इसलिए कर रहा हूँ, क्यों आपने एक बुरा शॉट खेला तो आपको वही नतीजा मिल जाएगा, इसलिए आपके लिए ये देख पाना जादा सरल है, कि आपकी जिंदगी में कितनी बार आपकी इच्छाएं, आपकी भावनाएं, आपके मत्व, विचार, आपके काम में रुकावट बन जाते हैं, त तो दुनिया में कितनी सारी चुनोतियां हैं, अभी हम एक बहुत चुनोती पूर्ण दौर से गुजर रहे हैं, ठीक है, पर आप खुद, आपकी ख्षमताएं, आपके विचार, आपकी भावनाएं, आपके शारिरिक क्रिया कलाप, आपके जीवन में रुकावट नहीं बन देखे, क्योंकि आप 21 सदी में हैं, तो आप राकेट समाल रही हैं, पर अगर आप यहां 1000 साल पहले होती, तो आप एक तलवार या कुछ और चला रही होती, यानि हम आज के समय की वज़े से अपने काम कर पा रहे हैं, तो आज के समय में जैसी संभावनाएं हैं, वैसी ही चुनोतियां भी हैं, ऐसे में अगर कोई व्यक्ति, अपने शरीर, अपने विचार, अपनी भावनाओं, अपनी उर्जा को चुनोती बनाएं बिना, अगर जी सके, इस एक चुनोती को हटाने पर आप जीवन में बहतरीन चीज़े कर पाएंगे, आपका बहतरीन, क्या दु अपने बहतरीन स्तर पर हैं, आप अपने लिए बाधा नहीं है, दूसरी बाधाएं हमें पार करनी होंगे झाल